गाईज ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिफ की पास तरहे से आर्थी की जाती है जिसमें सबसे महत्मून होती है भस्मार्थी जीहागा इस देश के बारह जोतिलिंगों में से एक उज्जेन के महाकालेश्वर जोतिलिंग में हर रोज भस्मार्थी की जाती है भस्म से शिवलिंग का हर रोश्रिंगार किया जाता है ऐसी माननेता है कि भस्म आर्थी भगवान शिप को जगाने के लिए की जाती है और यही कारण है कि यह आर्थी महाकालेश्वर मंदिर में सुबह चार बजे की जाती है गए सालों पहले तो शम्शान से ताजी भस्म लाने की परंपरा थी हलाकि पिछले कुछ सालों में अब कपिला काय के गोबर से बने कंडे, शमी, पीपल, पलाश, बढ़, अमलताश और बेर की लकडियों को चला कर भस्म को तयार किया जाता है इसे जलाते वक्त पुजारी मंत्रोचार भी करते हैं, इसके बाद उस भस्म को एक कबड़े से छान लिया जाता है ऐसे तयार की गई भस्म भगवान शिव को अर्पित की जाती है